हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। और इस वीडियो में हम सीखेंगे वर्ब के ing form के उपयोग और इससे किस प्रकार के सेंटेंस बनते हैं। जो नए हैं वे जान ले कि प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, जिसे देखने के लिए वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पहुंच जाएंगे। जहां प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे कोर्सेज की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन्हें देखें और इंग्लिश सीखें। और जो नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, ताकि आने वाले वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। और क्लास में हम सीखेंगे वर्ब के ing form के यूज़। अभी तक हमने वर्ब के ing form का यूज़ कंटिन्यूअस टेंस और परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में किया है, जैसे I am studying, he was playing. परंतु हम कुछ नए उपयोग देखेंगे। जब वाक्यों में वर्ब की ing form का उपयोग नाउन के रूप में करते हैं, इसे जीरन कहते हैं, अर्थ होता है करना। तो वर्ब है डू की ing form डूइंग का अर्थ होगा करना। वर्ब है रीड की ing form रीडिंग का अर्थ होता है पढ़ना। मतलब जो हमारी मेन वर्ब है उसी का अर्थ आता है। जैसे हमारी वर्ब है यहाँ पर डू, तो डू का अर्थ होता है करना, और वर्ब है रीड का अर्थ होता है रीडिंग। परंतु इंग्लिश के स्पोकन में या राइटिंग में, इंग्लिश में हम वर्ब की ing form को नाउन की तरह भी उपयोग करते हैं। और एग्जाम्पल है, पढ़ना एक अच्छी आदत है, reading is a good habit. यहाँ पर वर्ब है रीड की ing form रीडिंग, जिसका अर्थ जा रहा है पढ़ना, और जो कि वर्ब रीड का भी अर्थ होता है। और रीडिंग हम नाउन की तरह यहाँ पे उपयोग कर रहे हैं, एक शब्द के जैसे जैसे बाकी नाउन यूज़ करते हैं वैसे ही इंग्लिश में वर्ब के ing form को भी हम एज ए नाउन यूज़ करते हैं। बच्चे स्कूल में पढ़ना और लिखना सीखते हैं। Children learn reading and writing at school. तो यहाँ पे दो वर्ब को हम ing form use कर रहे हैं, रीडिंग और राइटिंग। परंतु यहाँ पर मेन वर्ब है टेंस की, वो है लर्न, मतलब सीखना। तो इंग्लिश में जो हमारी मेन सेंटेंस में जो मेन वर्ब होती है वो टेंस के हिसाब से होती है, परंतु जो अदर वर्ब की ज़रूरत पड़ती है जब हमें सेंटेंस में, तो उसे हम ing form में यूज़ करते हैं या फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के रूप में प्रयोग करते हैं। मतलब जो मेन वर्ब के अलावा जब सेकेंड वर्ब की हमें ज़रूरत पड़ती है यूज़ करने की, तो अब तब हम उसे gerund या infinitive के रूप में यूज़ करते हैं। या सिंपल कहें तो जब किसी सेंटेंस में दो वर्ब होती है तो पहली वर्ब तो हमारी मेन वर्ब होती है जो सेंटेंस में टेंस के हिसाब से होती है, और दूसरी जो वर्ब होती है उसे हम वर्ब की ing form के रूप में यूज़ करते हैं या फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के रूप में यूज़ करते हैं, जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मैं रात में बाहर जाना टालता हूँ। I avoid going outside at night. मुझे कार चलाना पसंद है। I लाइक ड्राइविंग कार. तो इस प्रकार हमें जो भी पसंद है, नापसंद है, जो भी हमारी हैबिट्स है, उसको हम वर्ब के ing form के थ्रू बताते हैं। जैसे मुझे आइसक्रीम खाना पसंद है, I लाइक ईटिंग ice cream. मुझे टीवी देखना पसंद है, I लाइक watching TV. तो इस प्रकार जो भी हमें एक्टिविटी पसंद है उसको हम वर्ब के ing form से बताते हैं। उसे क्रिकेट खेलना पसंद है, ही लाइक्स प्लेइंग क्रिकेट। उसने पढ़ना बंद किया और लिखना शुरू किया। He stopped reading and started writing. तो यहाँ पर ये मेन Verb है सेंटेंस की, वो है स्टॉप, और पास्ट सिंपल का इसलिए Verb की सेकेंड फॉर्म स्टॉप्ड। परंतु पढ़ना और लिखना जो हमारे शब्द हैं उसके लिए हम Verb के ing form use कर रहे हैं, रीडिंग एंड राइटिंग। नाचना बंद करो, स्टॉप डांसिंग। नाचने के लिए हम इंग्लिश में Verb के ing form का यूज कर रहे हैं डांसिंग, और इसे हम नाउन की तरह उपयोग कर रहे हैं। चिंता करना बंद करो, स्टॉप वरिंग। चिल्लाना बंद करो, स्टॉप शाउटिंग। तो मुझे लगता है आपको जो Verb है उसके ing form का जो यूज़ कर रहे हैं वो सेंटेंस से क्लियर होता हो रहा होगा। तो इंग्लिश को या इन चीज़ों को हम सेंटेंस के द्वारा ही अच्छे से समझ सकते हैं, इसलिए सेंटेंस को ध्यान से समझें। उन्होंने लड़ना शुरू कर दिया, दे स्टार्टेड फाइटिंग। ज़्यादा खाना खाना मोटापे का कारण है, ओवर ईटिंग, ज़्यादा खाना खाना इज कॉज ऑफ ओबेसिटी, मोटापे को कहते हैं ओबेसिटी। आने वाले दिन और गर्म हो सकते हैं, आने वाले दिन coming days may be hotter. बिना टिकट की यात्रा करना अपराध है, तो ट्रेवलिंग मतलब यात्रा करना। Without ticket is crime, travelling without ticket is crime, बिना टिकट के यात्रा करना अपराध है, जुर्म है। सोचना एक प्रकार से समय की बर्बादी है, ये सुना होगा आपने मूवीज में। Thinking is a such a waste of time.
इंग्लिश में बोलना आसान है परंतु लिखना कठिन। Speaking in English is easy but difficult to write. दवाई लेना बंद मत करना। Don't stop taking medicine. तुम्हारी सलाह लेना बेवकूफ़ी है। Taking your advice is foolishness. तो इस प्रकार वर्ब के ing form के जो सेंटेंस हैं ऑटोमेटिकली प्रैक्टिस से, रीडिंग से सुनकर आपको पता हो जाएंगे, आप सीख जाएंगे। बस एक बेसिक आइडिया है कि यदि आपको दो वर्ब दिख रही है सेंटेंस में, मतलब वो या तो वर्ब के ing form के रूप में यूज़ करी है या फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के रूप में यूज़ की गई है, जिसका अर्थ किस प्रकार से होगा वो हम सेंटेंस में देख ही रहे हैं। मुझे इंतजार करना पसंद नहीं है। I don't लाइक waiting. धूम्रपान सेहत के लिए खतरनाक है। Smoking is dangerous for health. हंसना सबसे अच्छी दवाई है। Laughing is the best medicine. Shyam के पास पढ़ाने का अनुभव है। Shyam has experience of teaching. उसे कूलर सुधारने का अच्छा ज्ञान है। He has good knowledge of repairing cooler. English में वर्ब के ing form का जो सेकेंड यूज़ है या सेकेंड जो अर्थ निकलता है वो है करते हुए। जैसे डांसिंग का अर्थ निकलेगा नाचते हुए, रनिंग का अर्थ निकलेगा दौड़ते हुए या चलते हुए। मतलब जो भी वर्ब है वह हो रही है, ऐसा हमारा कहने का आशय हो रहा है, होता है। जैसे उसने उड़ती हुई चिड़िया को देखा। He saw the flying bird. Flying का अर्थ यहाँ पर उड़ना नहीं होगा, उड़ती हुई। क्लियर? मतलब जो फ्लाई है मतलब उड़ना, तो वह क्रिया हो रही है, मतलब उड़ रही है। क्लियर? तो वर्ब की ing form का यूज होगा, मतलब वह क्रिया हो रही है, ऐसा अर्थ होगा। उसने मुझे इंतजार करते हुए छोड़ा। He kept me waiting, मतलब मैं इंतजार कर ही रहा था। एक चलती हुई कार पेड़ से टकराई। अ रनिंग कार, चलती हुई कार, मतलब कार चल रही थी, हम ऐसा बोलना चाह रहे हैं। हिट द ट्री, पेड़ से टकराई या पेड़ को टक्कर मारी। गोली ने, सॉरी, गोगी ने नल बहता हुआ छोड़ दिया। Gogi left the tap running, मतलब नल बह ही रहा था, क्रिया हो ही रही थी।
घूमता हुआ पंखा गिर गया ऑफिस में। A moving fan dropped in office. Keep learning, सीखते रहिए। कीप एंजॉइंग, आनंद लेते रहिए। कीप स्माइलिंग, मुस्कुराते रहिए। और कीप लाफिंग, हंसते रहिए। तो इस प्रकार यहाँ पर जो भी Verb है उसका अर्थ निकल रहा है कि वह करते रहिए, होते रहिए, हंसते रहिए, स्माइल मतलब वह क्रिया हो रही है या होती रहेगी, ऐसा अर्थ हो रहा है। फिर Verb के ing form का थर्ड जहां हम यूज़ करते हैं वो है प्रीपोजिशन के बाद। प्रीपोजिशन के बाद Verb की ing form लगाते हैं। जब भी हम प्रीपोजिशन यूज़ करते हैं उसके बाद जब हम Verb बोलते हैं तो Verb की हमेशा ing form यूज़ करते हैं। और Verb की ing form बहुत अधिक सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं प्रीपोजिशन के बाद, क्योंकि इससे एक अच्छे वाक्य बोलते हैं। मुझे सुनने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you for listening me. मैं दरवाज़ा बंद करके ऑफिस गया। I went for office, sorry, I went to office after locking the door. तो यहाँ पर प्रीपोजिशन है आफ्टर और Verb है लॉक, तो ing form लॉकिंग। तो जब भी हम प्रीपोजिशन के बाद Verb आती है तो उसकी ing form use करते हैं और सामान्यतः इससे काफ़ी सेंटेंस बोले जाते हैं, यूज़ किए जाते हैं, इसलिए Verb के ing form की यूज़ इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बच्चों ने टेबल कूद कूद कर तोड़ दिया। Children broke the table by jumping on it. मैं कुछ भी नहीं जानता खाना बनाने के बारे में। I don't know about cooking. तीन लोग जलकर मर गए। Three people died by burning. यहाँ बाय प्रीपोजिशन और जलकर के लिए हम यूज कर रहे हैं बर्निंग। झुकने के दौरान दर्द होता है, मतलब जब झुकते हैं तब दर्द होता है। He gets pain while bending. तो वाइल का यहाँ पर प्रीपोजिशन की तरह यूज किया गया है और बेंडिंग मतलब झुकना Verb की ing form है। तो देखा आपने कि हमें सेंटेंस को बनाने के लिए एक हमें Verb के ing form की भी ज़रूरत पड़ती है और किसी शब्द के अर्थ की तरह हम Verb को ing form का यूज़ करते हैं। कमरे से बाहर जाने से पहले लाइट और पंखे बंद कर दें। Switch off lights and fan before leaving room.
वहाँ जाने का कोई अर्थ नहीं है। There is no meaning of going there. मुझे रुकावट के लिए खेद है या आपको जो डिस्टर्ब हुआ उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। I am sorry for disturbing you. तो इस वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा हो कमेंट्स करें, सजेशन दें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। Thank you.